हेलो मेरे दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Biology का syllabus. Biology का syllabus Ssc and other related exams के लिए। तो चलिए आज की वीडियो जो है शुरू करते हैं। Biology का syllabus देखिए, जो भी Ssc का एग्ज़ाम देता है वो ज़्यादातर मैथ्स स्ट्रीम का होता है, क्योंकि Ssc में मैथ्स और इंग्लिश के लिए ज़्यादा स्कोप है, पर Biology के बारे में वो ध्यान नहीं दे पाते हैं। हालांकि थोड़ा बहुत Biology से भी आना आता है, तो इस पर ध्यान हम दिलवाएंगे आपको हमारे चैनल में। जैसा कि हमने विश्वास दिलाया था, आपसे वादा किया था कि आगे Biology की वीडियोस आएंगी, तो अब Biology की वीडियोस शुरू हो चुकी हैं। तो चलिए आज की वीडियो की एक अच्छी शुरुआत करते हैं एक कोट के साथ। तो आज का कोट क्या है? आज का कोट है इंटेलिजेंसी। इंटेलिजेंसी क्या होता है? इंटेलिजेंसी किसी इंसान के अंदर कोई जन्म लेते ही इंटेलिजेंसी के साथ पैदा नहीं होता, पैदा होते ही वो इंटेलिजेंट नहीं हो जाता है। इंटेलिजेंसी आपकी एक्वायर्ड कैरेक्टर है, वो आपको यहीं इसी दुनिया में आकर प्राप्त होता है। इंटेलिजेंसी कैसे आती है? It comes with your efforts. Intelligence comes with your efforts. आप जितना ज़्यादा किसी भी कार्य को करने में एफर्ट लगाएंगे, आप उतना ही उस कार्य में इंटेलिजेंट होंगे। तो ये बात मेरी हमेशा याद रखना दोस्तों, ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जो आप नहीं क्रैक कर पाएँ, चाहे आप Biology स्ट्रीम के हों, चाहे आप मैथ स्ट्रीम के हों, Ssc का एग्ज़ाम हो या किसी का भी एग्ज़ाम हो, आप क्रैक कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं आज के टॉपिक पर। आज का टॉपिक क्या है? Biology का syllabus क्या है, Biology किस तरीके से आपसे पूछा जाता है सीजीएल में या अदर related exams में। तो हम Ssc CGL का लेकर चलते हैं। इसके साथ के जितने भी related exams हैं, Ssc, Railway, etcetera etcetera, इसके साथ जो भी exams होते हैं आप खुद ही अनुमान लगा सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें पूछा क्या जाता है, देखिए Biology में शुरुआत किया जाता है हर सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन से, उस सब्जेक्ट की शुरुआत की जाती है। तो Biology का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन होगा कि Biology के फादर कौन है, Biology कैसी है, क्या है, बायोज मीन्स जीवन है, लॉजी मीन्स स्टडी है, जो लिविंग की स्टडी कराते हैं उसी को Biology कहते हैं। क्या कहते हैं? जो लिविंग की स्टडी कराते हैं, जिसमें लिविंग की पढ़ाई होती है, जीवन की पढ़ाई होती है, उसे ही Biology कहा जाता है। तो इस तरीके से आपको इंट्रोडक्शन कुछ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ाया जाएगा। हालांकि इसको मैं ही पढ़ाऊंगा आगे आने वाली वीडियोस में इसी चैनल पर, तो बने रहें मेरे साथ इस चैनल पर। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जो लाल वाला बटन दिखाई दे रहा है, जो रेड वाला बटन है, उसको दबा दीजिए। हरा पीला लाल गुलाबी कैसा भी कर दीजिए, मुझे नहीं पता, परंतु उस बटन को दबा दीजिए, उस वो दब जाना चाहिए अब, ठीक है। क्योंकि अब मैं क्यों कह रहा हूँ दब जाना चाहिए, क्योंकि अब इस चैनल पे बहुत कुछ ऐसा आने वाला है जो आपके लिए रेलेवेंट है। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। पूछा जाएगा what is living, living क्या है, what is living हम बताएंगे आगे चल के आपको what is living. Classifications पूछे जाएंगे ऑर्गेनिज्म के। मैं आपको syllabus का एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। What is living पूछा जाएगा, क्लासिफिकेशन पूछे जाएंगे, क्लासिफिकेशन किस तरीके से हैं। सबसे पहले एनिमेलिया, प्लांटे, प्लांटे और एनिमेलिया हुआ था। फिर आर एच विटेकर द्वारा, आर एच विटेकर द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हुआ था, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हुआ था, जिसमें क्या था, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. तो देखिए, इसको याद करने के आपको इस चैनल में बहुत से उपाय तरीके बताए जाएंगे, जो मैं जहाँ तक समझता हूँ जो Biology से आए हैं उन्हें तो याद ही होगा, उन्हें कोई न्यूमेनिक्स की ज़रूरत नहीं है, उन्हें कोई टिक की ज़रूरत नहीं है, उन्हें याद कराने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि ये हर बच्चे को कंठस्थ होता है। प्रैक्टिस की वजह से ये याद हो जाता है। आप किसी भी सब्जेक्ट की थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप आपको उस सब्जेक्ट के बारे में जानकारी होगी, वो सब्जेक्ट आपको याद हो जाएगा। तो चलिए अगले टॉपिक पर चलते हैं। ये हो गया, ठीक है, ये हो गया पहला टॉपिक, ये हो गया दूसरा टॉपिक, क्लासिफिकेशंस होंगे इसमें, ठीक है। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, स्टडी ऑफ सेल यानी कि साइटोलॉजी पढ़ाया जाएगा। Study of cell, study of cell पढ़ाया जाएगा। कैसे, रॉबर्ट हुक ने इसमें क्या किया था, रॉबर्ट हुक के कॉन्ट्रीब्यूशंस पढ़ाए जाएंगे, रॉबर्ट ब्राउन के कॉन्ट्रीब्यूशंस पढ़ाए जाएंगे, इसमें बहुत कुछ पढ़ाया जाएगा आपको। दोनों एनिमल और प्लांट सेल के बारे में पढ़ना पड़ेगा। सेल क्या करता है, चलिए नेक्स्ट पेज पर आपको समझाते हैं सेल क्या होता है, ठीक है। सेल हमारे बॉडी की इकाई है, Structural and functional या fundamental unit of life. Cell, cell से क्या बनेगा? टिश्यू, टिश्यू से क्या बनेगा? ऑर्गन, ऑर्गन से क्या बनेगा? ऑर्गेनिज्म। आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से इस चैनल पे पढ़ाई जाएंगी। तो मैं एक आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ syllabus का, ठीक है। इस तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा, लाइन से ले चलूंगा, एक तरफ से समझाऊंगा और ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा जो मैं छोड़ूंगा। तो मैं फिर से कहूँगा, अब तो कर ही लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। मैं आगे और बताता हूँ आपको क्या क्या आने वाला है। फिर अगला पढ़ेंगे हम जेनेटिक्स, कैसे मेंडल ने कैसे कंट्रीब्यूशन किया था जेनेटिक्स को बताने में, उसके सेवन जो उसने पी के कैरेक्टर निकाले थे वो कैसे निकाले थे, मैं आपको सब कुछ इसमें समझाऊंगा। उसके बाद क्या है, सेक्स डिटर्मिनेशन। सेक्स डिटर्मिनेशन हो गया आपका। उसके बाद क्या है, ऑर्गेनिक इवोल्यूशन। देखिए organic evolution is very important topic, इसको लोग निग्लेक्ट करते हैं लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कैसे हमारे पूर्वज हुआ करते थे, कैसे वो बोलते हैं ना स्टोन एज वाला कि पहले बंदर हुआ करते थे फिर इंसान हो गए, कैसे इवोल्यूशन हुआ, कैसे उनके अंदर सेलुलोज पचाने की ताकत थी, कैसे उस ताकत को खो दिया है, और आज भी किन्हीं इंसा-, कुछ कुछ इंसानों के अंदर वो ताकत है, वो ऑर्गन अभी भी प्रेजेंट है, इवोल्यूशन हो गया है लेकिन पूरी तरह से नहीं हुआ है। तो मैं पूरी चीज़ें आपको बताऊंगा। अगला जो टॉपिक है हमारा, देखिए Biology की जो ब्रांच है बॉटनी और जूलॉजी, इनमें से पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इनमें से भी मैं आपको सीधे सीधे लाइन से एक तरफ से पढ़ाना शुरू करूंगा। बॉटनी में क्या कराएंगे, प्लांटे का क्लासिफिकेशन, जो हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन कराया था उसके बाद जो प्लांट है उसका क्लासिफिकेशन किया जाएगा। प्लांट मॉर्फोलॉजी पढ़ाई जाएगी, प्लांट मॉर्फोलॉजी, ठीक है, प्लांट मॉर्फोलॉजी पढ़ाई जाएगी। उसके बाद आपको पढ़ाया जाएगा प्लांट टिश्यू, उसके बाद आपको पढ़ाया जाएगा फोटोसिंथेसिस, जो कि आप बचपन से पढ़ रहे हैं। क्या है फोटोसिंथेसिस? प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं in the presence of chlorophyll and sunlight. ठीक है, आसान भाषा में। अब इसमें कई रिएक्शंस होती हैं, लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, जिनके बारे में मैं आपको बहुत ही विस्तार से, बहुत ही अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ, तो बने रहिए मेरे साथ। ठीक है, अब हमने क्या कर लिया, फोटोसिंथेसिस कर लिया। अब हमें पढ़ाया जाएगा इसमें प्लांट हार्मोन, यानी कि बॉटनी में प्लांट्स के बारे में जो कुछ भी होगा आपको सब बॉटनी में पढ़ाया जाएगा। और जूलॉजी में आपको पढ़ाया जाएगा एनिमल्स के बारे में, एनिमल किंगडम, एनिमल किंगडम, फिर एनिमल किंगडम में जो कुछ भी आया जाता है उसके बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक है, एनिमल टिश्यू हो गया, ह्यूमन ब्लड हो गया, सिस्टम ऑफ ह्यूमन बॉडी हो गया, ये सब कुछ मैं आपको पढ़ाऊंगा। इसके बाहर से कुछ नहीं आना है, जो भी syllabus है वो मैंने आपके सामने रख दिया है। चलिए मैं इसको थोड़ा सा और विस्तार में बताता हूँ आपको एनिमल किंगडम में क्या है। देखिए एनिमल किंगडम, उसके बाद animal tissue, animal tissue, next page पर लेके चलते हैं हम आपको ह्यूमन ब्लड, ह्यूमन ब्लड जो कि आप चूसते हो अपने मम्मी पापा का, जोक सपाट, सिस्टम ऑफ ह्यूमन बॉडी, और ऐसे ही किन्हीं टॉपिक्स के बारे में मैं आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, अब सब्सक्राइब कर लीजिए। अब मैं आपसे कहूँगा सब्सक्राइब करने को, अच्छे से करूँ, कहूँगा। लाइक की अभी कोई इतनी आवश्यकता नहीं है, मुझे बस सब्सक्राइबर्स चाहिए। अभी इतने सब्सक्राइबर करवा दीजिए कि मैं लाइव क्लास लेना शुरू कर दूँ और मैं आपको लाइव क्लास पे लाइव सब कुछ पढ़ाऊँगा। कुछ दिनों के बाद डिजिटल बोर्ड पे भी पढ़ाऊँगा। ये चैनल बहुत आगे तक लेकर जाऊँगा। आपको इस चैनल पर Ssc के हर सब्जेक्ट की, ईच एंड एवरी सब्जेक्ट की क्लास मिलेगी। Whether it is English, whether is it, it is English, whether it is math, ये जो दो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं इनकी क्लास मिलेगी। ठीक है, Gk, स्टैटिक Gk जो है उसकी आपको क्लास मिलेगी, जिसमें आपको History की क्लास मैं ही दूंगा। मैं History और साइंस की फैकल्टी हूँ। और आपको Geography की क्लास भी मिलेगी, Economics की क्लास मिलेगी, और किन्हीं सब्जेक्ट्स जो साइंस में सब्जेक्ट्स हैं उनकी भी मिलेगी, आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें and press the bell icon. So guys, इतना ही था इस वीडियो में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।